यह आज का डिसाइन ह formidable बहुत ही सिंपल और सिंगल कलर में हैं कि इसमें हम फिर्स्ट रो जो है है जैसा हम सिंपल बुनते हैं वैसी ही फिर्स्ट रो इसमें सिंपल आइगी फिर्स्ट और सीकेंड रो हरस्ट रो अम सीधि सीधि बूलेंगे ale सेकेंड रो जो है हम उल्टी साइट से उल्टी हीप बुनेंगे थर्ड रो से हमारा डिजाइन स्टार्ट होगा इसमें हम फर्स फंदा ऐसे ही ले लेंगे बिना बुने और सेकेंड फंदे से हम एक फंदे के जो है तीन फंदे दागा इस तरह से पीचे को गुमा करके तीन फंदे बनाएंगे एक फंदा बिना बुने फिर से इस तरह से दागा भीचे को गुमा करके एक के तीन फंदे बनाने हैं एक बिना बुने लेना है इस तरह से एक के तीन फंदे बनाना है फिर से एक बिना बुने लेना है और फिर बैक साइड से लेकर के इस तरह से दागा इस तरह से गुमाना है एक के तीन फंदे बनाने एक फिर बिना बुने लेना है फिर एक के तीन बनाने है इसी तरह से हम पुरे रो हम कम्प्लीट करेंगे तिल दी एंड एक के तीन बनाने और एक बिना बुने लेना है इस तरह से दावा इस तरह से पीछे से गुमाग गए एक के तीन बनाने है पूरी डू इसी तरह से कंप्लेट होगे नेक्स्ट डू में बैक साइड से एक फंदा लेंगे बिना बुने और धागा पीछे करके जो तीन एक के हमने तीन बनाये थे उन तीनों को इक बुनना है फिर जो हमने बिना उतारे रखा था उसको अभी भी बिना उतारे रखेंगे और धागा पीछे को ही रखेंगे इस तरह से बिना बुने रखा था उसको अभी भी हम बिना बुने उतारेंगे और धागा पीछे ही रखेंगे इस तरह से तीन का एक बनाना है और जो बिना बुने था वो बिना बुने ही रखना है। इस तरह से हम इस पूरी सिलाई को कम्प्लीट करेंगे एक बुना बिना बुने जो रखा था उसको बिना बुने ही उतारना है और जो एक के तीन बनाए थे उन तीन होगा एक बनाना है इसमें हम सीधा सीधा बुनेंगे पूरी सिलाईक हम सीधी बुनेंगे और उल्धी साइड से हम उल्टा बुनेंगे अब हम एक्स्ट रोसे फिससे सेम वही डिजाइन जैसे हमने पहले बनाए एक बंदे के तीन दागा इस तरह से पीछे से बुनेंगे गुमा करके हमने फ्रेंट साइड से नी बैक साइड से एक बंदे के तीन बनाने है एक स्किप करना है और एक के तीन बनाने है क्वड़ से नी बनाने है क्वड़ इसी तरह से हम एक के तीन और एक बिना बुने लेंगे पूरी डो हम इसी तरह से कंप्लेट करेंगे बहुत ही सिंपल और इजी सा डिजाइन है अगर आपको समझ नहीं आता है तो आप इस वीडियो को रिपीट करके देख सकते हो इसी तरह से आप पूरा डिजाइन जो है बना सकते हो उल्टी साइट से फिर उसी तरह से सेम एक बिना बुने लेना है वाँ धागा पीछे ही रखना है और जो तीन फंदेथ है उसका एक बनाना है और जो बिना बुने था उसको बिना बुने ही लेना है इस तरह से आप इस सिंपल से डिजाइन को बना सकते हैं किसी भी बच्चों की स्वैटर पर कार्डिगन पर और जेंट स्वैटर में भी आप इस डिजाइन को जो है बना सकते हैं पूरी रोह हम इसी तरह से बनाते जाएंगे तीन फंदों का एक इसको स्किप करना है और दागा पीछे ही रखना है दागे को हम आगे नहीं लेकर के आएंगे तेनों फंदों के गठा बनके एक फंद जो स्किप किया है उसको वैसे ही लेना है अब हम फिर से दो सिलाई एक स्रीधी और एक उल्टे बनाएंगे इसी तरह से हमारा डिसाइन जो है वो कंप्लीट है झाल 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 झाल